bihar में शिक्षा विभाग को लेकर जो विवाद चल रहा है k k पाठक और शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर को लेकर, वो भी चर्चा में है। उसे लेकर क्या कुछ चल रहा है पहले हम आपको एक रिपोर्ट दिखाते हैं, फिर आते हैं उस पर।
पहले लेटरबाजी, फिर एक खामोश बहस। शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर और अपर मुख्य सचिव के बीच तनातनी, और फिर उसके बाद जो bihar के शिक्षा विभाग में हो रहा है वो हर दिन सुर्खियों में है।
bihar में इन दिनों हड़कंप मचा हुआ है। जी हां, शिक्षा विभाग में जैसे ही अपर मुख्य सचिव k k पाठक ज्वाइन करते हैं और शिक्षा विभाग की कमान संभालते हैं, वैसे ही पूरे शिक्षा विभाग में हड़कंप मच जाती है।
शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर और अपर मुख्य सचिव k k पाठक के बीच बहस के बाईस दिन बीत गए हैं। बहस के बीच शिक्षा मंत्री विभाग पहुंच नहीं रहे। शिक्षा मंत्री की सरकारी गाड़ी भी विभाग परिसर में खड़े खड़े विवादों के बीच नजारा देख रही है।
bihar के शिक्षा विभाग के इस दफ्तर को देखिए, जहां प्रोफेसर चंद्रशेखर मंत्री हैं शिक्षा विभाग के, और आज हम लोग पहुंचे हैं देखने के लिए कि मंत्री जी आए हैं या नहीं। मंत्री जी आज भी नहीं आए हैं शिक्षा विभाग में। पूछने पर यह पता चला कि ये अपने क्षेत्र में है, यानी कि अभी जो मामला पिछले पंद्रह दिनों से जो चल रहा है, कहीं ना कहीं k k पाठक वर्सेस चंद्रशेखर, तो ये अभी शायद ये मामला पूरी तरीके से सेट नहीं हुआ, जबकि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बुलाया था और बुलाने के बावजूद तालमेल बैठाने की बात कही थी, लेकिन अभी भी ऐसा कुछ होता नहीं दिख रहा है। फिलहाल ये बताया गया कि मंत्री जी क्षेत्र में है।
शिक्षा विभाग में मंत्री का चैम्बर k k पाठक और चंद्रशेखर के बीच की कहानी बता रहा है। दोनों के बीच मतभेदों की गवाही दे रहा है। लेकिन मंत्री जी की तरह k k पाठक खामोश नहीं बैठे हैं, रुके नहीं हैं k k पाठक। मंत्री से बहस के बीच शिक्षा के क्षेत्र में नित्य दिन बदलाव ला रहे हैं। स्कूलों के लिए दनादन निर्देश जारी कर रहे हैं और k k पाठक जैसे सिंघम के इस निर्देश से पूरी उम्मीद है सुधर जाएगी bihar की शिक्षा व्यवस्था।
नया सचिवालय यानी शिक्षा विभाग से मिलर स्कूल पहुंचे, जहां पर हम लोगों ने जब बात करनी चाहिए प्राचार्य से, तो उन्होंने कहा वक्त नहीं है, काम इतना है कि बात भी नहीं कर सकते। अंदाज़ा लगाइए कि k k पाठक का खौफ या k k पाठक के निर्देश का ये असर है कि शिक्षा विभाग पूरी तरीके से चौबीस इंटू सेवन काम करने में बिजी है।
अब ठहर भी जाइए, ढेर हो गया k k पाठक और चंद्रशेखर के बीच बहस का मुद्दा। शिक्षा विभाग पर बहस के बीच bihar के लाल की भी सुन लीजिए ना, सुन भी लीजिए कि स्कूलों पर दोनों के बीच बहस का असर हुआ क्या है। असर ये हुआ है कि नाम सुनते ही लल्ला झल्ला गया है, हवाला जनरल नॉलेज का दे रहा है। नहीं पता है जनाब को k k पाठक कौन है, नहीं पता है शिक्षा मंत्री कौन है।
किस स्कूल में पढ़ते हो?
मिला रहा स्कूल।
अभी bihar में शिक्षा मंत्री कौन है?
हाँ,
bihar में शिक्षा मंत्री
जी के हम नहीं पढ़ते हैं ना, जी के नहीं पढ़ते।
नहीं मालूम। अच्छा, और bihar में अभी जो k k पाठक का नाम सुना है?
बोले ना, जी के में इंटरेस्ट नहीं है हमको।
विवाद को सुलझाते रहेंगे दोनों खुद से। अच्छी बात यह है कि व्यवस्था में बदलाव हो रहे हैं। शिक्षा जगत में के के पाठक के फरमान से बेहतर अरमान रखने वाले छात्रों की उम्मीद बढ़ रही है।
जो लोग ऑफिस में कुर्सियां तोड़ा करते थे बैठकर, उन्हें अब स्कूलों में जाकर अटेंडेंस से लेकर तमाम वो चीज़ें जो बच्चों से जुड़ी है, शिक्षा से जुड़ा हुआ है, उस पर काम करने को कहा गया है। आगे आगे देखिए शिक्षा विभाग में और कितने निर्देश जारी होते हैं। सहयोगी राजेश के साथ कुमार।
तो जाहिर सी बात है, bihar में शिक्षा विभाग चर्चा में है और कुछ बेहतर करने की होड़ भी इसे कहा जा सकता है। हमारे साथ हमारे सहयोगी गौतम जुड़े हुए हैं। गौतम, जिस तरह से के के पाठक लगे हुए हैं, लगता है के के पाठक ने भी एक चुनौती के तौर पर लिया है और सिस्टम दुरुस्त करने में लगे हैं, तो वहीं इन दिनों शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर थोड़े से लगता है असहज या फिर अनमने से लग रहे हैं।
और बिल्कुल असहज होना स्वाभाविक है। यदि आप कोई अच्छा काम करेंगे और उसमें कोई परिवर्तन होता है तो वो सीधे तौर पे उस विभाग के मंत्री की जिम्मेवारी और जवाबदेही होती है, क्योंकि सब कुछ उनके दिशा निर्देश पर होता है। लेकिन यहाँ जिस तरह से के के पाठक, जो कि बहुत ही सख्त आई ए एस एस जाने माने हैं और नीतीश के बेहद करीबी हैं, वो जिस विभाग में जाते हैं हड़कंप मच जाता है, क्योंकि उनके काम करने की शैली ही ऐसी है। वो बिल्कुल गलत चीज़ों से समझौता नहीं करते, वक्त का बहुत पाबंद, वक्त के बहुत पाबंद माने जाते हैं और सिस्टम को दुरुस्त करने में माहिर हैं। तो इसलिए कहीं ना कहीं शिक्षा विभाग के अंदर जो तब्दीलियां हैं, जो कमियां हैं, उसको दूर करने के लिए के के पाठक ने कमर कस ली है और इसकी लड़ाई उन्होंने शुरुआत ही शिक्षा मंत्री से की है। तो ये एक बहुत बड़ा मसला है, बहुत बड़ा कारण है कि शिक्षा मंत्री जहां पे जहां कहीं भी गलती कर रहे हैं, उनकी गलतियों को दूर करने के साथ साथ जब उनके आप सचिव को उन्होंने ऑफिस में घुसने से मना कर दिया कि ये चीज़ें ठीक नहीं है, मतलब कि आप ठीक है सरकार में हैं, सरकार के मंत्री हैं, लेकिन सरकार के मंत्री होने का मतलब ये नहीं कि आप सिस्टम के बाहर कोई काम कर सकते हैं या सिस्टम के अंदर आप गलत चीज़ों को प्रमोट कर सकते हैं। तो ये इनको पता है और के के पाठक यही वजह है कि bihar में दफ्तर से ज़्यादा वो bihar के अन्य स्कूलों का दौरा कर रहे हैं और अब तक हजारों हजार ऐसे शिक्षक हैं जिनके वेतन को रोक दिया गया है, क्योंकि वेतन शिक्षकों का हक है लेकिन पढ़ाना भी उनका हक है। अगर वो शिक्षक स्कूल नहीं जाएंगे और चाहेंगे कि हम सरकारी वेतन मिलता रहे तो ये कहीं ना कहीं ये बर्दाश्त नहीं होगा। तो कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि जो चीज़ें हैं वो दुरुस्त होती नहीं दिख रही हैं। तो यही कारण है कि शिक्षा विभाग की तरफ से जो जो अलग अलग स्कूलें हैं, अलग अलग जो स्कूल है वहाँ दौरा कर रहे हैं, सिस्टम को ठीक करने में लगे हुए हैं। शिक्षा जो छात्रों में जो कमियाँ हैं, जो जिसकी वजह से स्कूल नहीं आ पा रहे हैं, तो ऐसे में उनको कैसे स्कूल लाया जाए, इस बात को लेकर के भी शिक्षा विभाग लगातार पहल कर रहा है। और कई ऐसी चीज़ें हैं जो हमने आज देखी है, तो उसके दौरान भी ये कह सकते हैं कि जो के के पाठक है वो कल सिवान में भी गए थे, उन्होंने फरमान भी जारी किया कि आठ घंटे शिक्षकों को जो शिक्षक हैं वो अपने अपने क्लास में रहेंगे और अगर जो जिला शिक्षा कार्यालय में पदस्थापित हैं या जो शिक्षक स्कूल में कार्यालय में है या राजधानी पटना में हो चाहे जिला में हो कहीं भी हो, अगर उनकी ड्यूटी ऑफिस में है तो चार घंटा से ज़्यादा ऑफिस में वो ना बैठे। सिर्फ कुर्सियां तोड़ने से काम नहीं चलेगा। शिक्षा विभाग को पटरी पर लाने के लिए स्कूलों का दौरा करना होगा, मॉनिटरिंग करनी होगी, स्कूलों में जा जा कर देखना होगा कि क्या कमियां हैं, क्या व्यवस्थाएं हैं, क्या सिस्टम है, उसको कैसे दूर किया जाए। ये एक बहुत बड़ा मसला है। तो कहीं ना कहीं इसको ठीक करने में के के पाठक लगे हुए हैं और यही वजह है कि शिक्षा।
चलिए, ये देखना दिलचस्प होगा कि के के पाठक अपनी इस कवायद में कहां तक सफल रहते हैं और आने वाले दिनों में क्या कुछ होता है। गौतम, हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो bihar.